दोस्तों, आज के वीडियो में, आज का वीडियो बेसिकली दो बातों के लिए है। पहला तो ये है कि कोड को कैसे डाउनलोड करना है, है ना। तो देखिए, ये मैंने गिटहब पे एक रिपोजिटरी बना दी है। रिपोजिटरी का नाम है Drupal Module Development 2023 code. ये एक प्राइवेट रिपोजिटरी है, लेकिन इसका जो लिंक है वो मैंने यूट्यूब के जो मेंबर है उनको शेयर कर दिया है। कोड शेयरिंग मेंबर जो है उनको इसका लिंक मिल गया है। तो अभी तक हम लोगों ने जो भी काम किया वो बहुत बेसिक किया है। हम लोगों ने बेसिक से कमांड देखे ड्रस के कि ड्रस से कोड कैसे जनरेट हो जाता है और ड्रस की हेल्प से हम लोग किस तरीके से मॉड्यूल बना सकते हैं। हम लोगों ने वो देखा, कॉन्फ़िगरेशन को कैसे एक्सपोर्ट करें, कैसे इंपोर्ट करें, हम लोगों ने वो देखा और कुछ बेसिक सी चीजें देखी कि परमिशन डॉट वाई एम एल कैसे बनानी है, मॉड्यूल फाइल कैसे बनानी है, इन्फो फाइल कैसे बनानी है। अब हमारा जो नेक्स्ट वीडियो यानी कि कल मैं एक और वीडियो अपलोड करूंगा, वो वीडियो हमारा स्टार्ट होगा मेजर, अ, फंडामेंटल कंसेप्ट को लेके, जिसमें हम लोग देखेंगे कि सर्विसेज का यूज हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं। तो इसको मैं दो तीन तरीके से देखूंगा। सर्विसेज को हम लोग डिटेल में देखेंगे। पहला तो हम लोग ये देखेंगे कि सर्विसेज जो ड्रुपल की डिफॉल्ट सर्विस है उसको किस तरीके से यूज करना है, और दूसरा हम लोग देखेंगे कि हम लोग हमारी कस्टम सर्विस को किस तरीके से बना सकते हैं। तो इसके बाद वाले जो वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होंगे, क्योंकि अभी तक के तो फंडामेंटल वीडियो थे जो स्ट्रक्चर रेडी हम लोगों ने किया। तो ये एक प्राइवेट रिपोजिटरी है और इसका जो लिंक है वो मैं ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ ग्रुप के मेंबर को। तो जो ग्रुप के मेंबर है वो उस लिंक पे क्लिक करके पोस्ट में जो यूट्यूब का कम्युनिटी पोस्ट होता है वहां पे आपको मिलेगा, वहां पे जाके आप इस वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो से हम लोग सर्विसेज पे काम जो है वो चालू कर देंगे। दूसरा जो है हमारा, अ, दूसरा जो ऑब्जेक्ट है, अ, वो, अ, है हमारा जो कि रिलेटेड है, अ, Devel Module से। हम लोगों को Devel Module install करना है। तो मैंने जो मेरा ड्रुपल का सेटअप है उसमें मैंने यहाँ पर ऑलरेडी, अ, Devel Module जो है वो इंस्टॉल कर लिया है। तो आप यहाँ पर जाओगे तो यहाँ Devel dot, अ, Devel Module मिलेगा आपको drupal dot O R G पे। ये drupal dot O R G और यहाँ पर ये Devel Module है। तो Devel Module को आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर जो स्टेबल वर्जन है वो मैंने डाउनलोड किया है। तो यहाँ से आप क्लिक करके कंपोजर की हेल्प से Devel Module को डाउनलोड कर लें। इसमें आपको दो मॉड्यूल मिलेंगे, एक देवल जनरेटर मिलेगा, तो आपको देवल जनरेटर मॉड्यूल को इंस्टॉल करना है और Devel Module को इंस्टॉल करना है, क्योंकि Devel Module हमारी बहुत हेल्प करने वाला है। जब भी हम कोई डेवलपमेंट स्टार्ट करते हैं तो जो हमारे प्रोडक्टिविटी टूल जिसको बोलना चाहिए, प्रोडक्टिविटी टूल, तो इसमें दो तीन मॉड्यूल हमको चाहिए। सबसे पहले हमको Devel Module चाहिए, तो आप Devel Module यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे, ऐसा मुझे उम्मीद है। और दूसरा मेरा है, आ, Drupal 9 का एक और मॉड्यूल होता है जिसको हम लोग बोलते हैं Drupal 9 admin tool module, admin tool bar जिसका नाम है।
ये क्या करता है, ये आपके एडमिन टूल बार को ड्रॉप डाउन टूल बार में बना देता है। तो दूसरा मॉड्यूल हमारे पास में एडमिन टूल बार है, ये भी हमको इंस्टॉल करना है। तो दो मॉड्यूल हमको इंस्टॉल करना है, Devel Module और एडमिन टूल बार मॉड्यूल। मैंने दोनों ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिए हैं, सिंपल है। आप जस्ट यहाँ से कंपोजर से, अ, कंपोजर कमांड रन करके मॉड्यूल को इंस्टॉल कर सकते हैं और सिंपल दोनों मॉड्यूल को इंस्टॉल करना है, देवल को और देवल जनरेटर को। तो ये हमारी दो चीज हो गई है। हमने, अ, देखा कि कोड कैसे डाउनलोड करना है और दूसरा हमारा जो बेसिक फंडामेंटल मॉड्यूल हमको चाहिए थे वो हमारे पास में हो गए। ड्रस हम लोग ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुके हैं, हमको एक तीसरे, अ, टूल की जरूरत थी ड्रस। तो अभी हमारा जो रेडी जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप चाहिए हमको वो हमारे पास में यहाँ पर रेडी हो चुका है।